जो सिती वही काम्याब है सब्सक्राइब तरे हमारे चैनल को और कोई भी वीडियो श्रक्राइब एलाइब क्लिक करें चतुराई चौपट करें घ्यानी गोता खाए सीधे साधे इंसान को असानी से प्रभू मिल जाए दोस्तो बहुत सारी लोग बहुत जादा बुरा बन जाते हैं बहुत सारी लोग बहुत जादा अच्छा बन जाते हैं बहुत सारी लोग अलग अलग किसम क्याटकंडे अपनाते हैं कोई कोई चला की दिखाता है कोई जुस्ती दिखाता है कोई कुछ दिखाता है मतलब सब अपनी अपनी कहानी को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करते हैं मगर कई बार टेड़ा बनने की जगा सीधा बनने में जाधा कलमंदी होती है कई बार हुश्यार बनने की जगा बेवकुफ बनने में जाधा कलमंदी होती है कई बार लोगों को देखकर अपने आचरन को बदलने की जुर्थ पड़ती है कई बार किसी मुर्ख के सामने बैठकर आप अकलमंदी की बात करेंगे तो उसके लिए आप उसके लिए भैस के आगे बीन बचाने वाली सिच्विशन आ जाएगी दोस्तो किन टाइमों पे किन चीजों पे आपको ऐसा काम नहीं करना जाइए यह मैं अप आपको बताओंगा सबसे पहले मैं आप से कहूँगऑ दोस्तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा क्योंकि आप बाद में लाइक करना भोल जाते हैं दोसो सबसे पहले मूर्ख इंसानों के बीच में कभी भी मूर्ख इंसानों के बीच में होश्यार मत बनिये हो सकता है आप चार लोगों के बीच में बैटे और वो चारों के चारों मूर्ख हो अकल का खाना खाली, बातों का कोई मतलब नहीं और उनकी मूर्क तापून बात सुनकर आप कहरे हो यार ये कैसी बाते कर रहे है आप उनकी बातों को काटोंगे वो कहेंगे यार तू तो पागल है तेरे कोछ नहीं पता वो आपकी उल्टी बात को कार देंगे और चारों मिल और आपको बेख औफ प्रूफ कर देंगे कामका आप क्यों बुरा बनते हो यार देखो दोस्तो जिंदेगी में कामयाब होना है सक्सेस्फुल बनना है तो मूर्ख इंसानों के मूँग कभी मतलगो और यह आचारे चानक के जी भी कहते हैं कि जहां मूर्क लोगों के टोली हो वहाँ पे कभी भी हुश्यार नहीं बनना चाहिए जो आदमी साधा हुश्यार बनता है उसी को फिर लोगों आगे कर देते चल तूई कर ले अब काम एक काम कर सारे का दोस्तों दूसरी चीज दूसरे तब आपको हुश्यार नहीं बनना चाहिए जब आप किसी नहीं जगा जाओ सपोस्त करिये आपने कोई निया कॉलिज जोइन करा आप वहां जाकर बहुत ज़ादा प्रोफेसर बन रहे होतो सब कहरे वारे तो अपने आपको जावी हुश्यार बन रहे है फिर होगा आपको न तो information देंगे नआपको कोई बात पताएंगे ना आपको आगरे करेंगे ना आपको मतलब कोई भी information नहीं देंगे ऐसी स्तिती में आपको कभी भी नई जगा पे हुश्यार नहीं बनना चीए हो सकते आपको पहले starting में लगे यार मैं तो मूर्कों के बीच में कैसी कैसी मूटता कर रहा हूँ मगर मूर्कों के साथ ज्यादा हुश्यार मत बनी है सब्सक्रिया आपने कोई नया ओफिस जॉइन करा अब आपने नया ओफिस जॉइन करके एक तम से बोस को इंप्रेस करने के लिए जादा दिखा दिया तो बोस भी कहेगा बेटा इसी से करवाता हो जादा काम वो कहेगा एक काम कर मेरे बच्चों को स्कूल से पिले ही तो यह लोई ले आ तो तो बहुत इमानदार है दोस्तों जादा इमानदार, जादा हुश्यार बनोगे, जादा सीधे बनोगे, जादा अच्छे अच्छे जादा बहुत जादा मिस्टरी येस बनोगे तो लोग आपके साथ यही करेंगे थोड़ा सा थोड़ा सा आपको मूर्क बनना है दोस्तो मूर्क बनने के बहुत सारे फायदे होते हैं लोग आपको बेवजय इस्तमान लहीं करते हैं और मूर्क इंसान को लोग अकसर प्रवचन देने में बिलीव करते हैं आपको सारी information मिल जाएगी आपको ग्यान बटोरना है और जब आप पस ग्यान होता है तो निश्यत या हार ये कित्ती बुरी तरह बिचारे हार रहे हैं काश ये जीट जाते दोस्तो ये एक human tendency है हारते वे इंसान को लोग मन में सोचता है कि यार ये जीट जादा काश तो ऐसी situation में आपको ये नहीं दिखाना कि आप बहुत जादा हीरो अगर आप हीरो बनोंगे तो लोग आ आप उनसे साथ जानते हो हो सकता है पीडी वाई साथ जानते हो बर अवर ओर लाइफ का जो तजर्बा है वो उनका निश्यत तोर पे आपसे कहीं गुना साथ होता है दोस्तो भगवान शिरी हनुमान जी बहुत साथा विद्वान थे शास्त्रों का भी ज्यान था बल सुर्ग जामत जी से ही पूछा कि मुझे अब क्या करना चाहिए तो जामत जी ने ही बताया कि आप श्राप की वैसे अपनी शक्तियों को भूल गए थे आपकी शक्ति अगर याद दिलाई जाए तो आपको याद आ सकते है नुमान जी ऐसी सिच्वेशन में हनुमान जी ने तो अगर आपको जिन्दगी में कामयाब बनना है तो सीखने के लिए त्यार रहिए जादा विद्वान ना बनिये थोड़ा मुर्क बनकर चलागी से अपने काम को निकल वा लीज़े जादा यादा आप जादा हुश्यार बनेंगे तो कोई आपको कुछ भी नहीं सिका है क दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करिए कमेंट बॉक्स मताइए कैसा लगा जैहिंद वंदेमाग